बढ़ी खबर उत्तर परदेश के हमिर पूर जिले से आ रही है जहां नमामी गंगे योजना की पानी टंके निचला स्तर पर बनाने के बिरोज में ममना ग्रामवासियों ने धरना परदर्शन पर बैठे हैं और उत्त जिला अधिकारी को आवेदन देकर उचित करवाई करने की मांग किये हैं और ग्रामवनों ने आरोप लगाया है कि पूर्व में भी पानी टंकी उसी अस्थान पर बना है जिसे सेकलो गरों को पानी नहीं मिलता है जिला अधिकारी ने जल निगम विभाग को जाच कर आग रिपोर्ट देने को कहा है और जाच रिपोर्ट आने के अबाद उचित आस्थान पर पानी टंकी बनवाने का अस्वासन दिया है उत्तर परदेश हमीरपूर से रमिस कुमार की ग्राउंड रिपोर्ट हमीरपूर जिले के सरीला तहसील में आज मौजूद हूँ जहां ग्रामबासियों ने धर्णा किया है और इसके बारे में हम ग्रामबासियों से जानेंगे कि क्या समिश्या है और किस प्रकार की समिश्या है वो बताएंगे क्या नाम है आपका आमर नाम है हमारा क्या समिस्या है पानी को लेके समिस्या है जो टंकी पूर में बनी है वहां से करीब दो हजार आदमियों को पानी नहीं मिला है और जो नहीं टंकी बन रही है वही टंकी वही उसी जगे फिर बनाई जा रही है जिससे वही समिस्या फिर रहेगी हमने अधकारियों से बात कि और जो हर देन बसती हैं उनको किसी को पानी नहीं मिल पारा लगवक 50 साल से समस्या है हमारे यहां और वहीं समस्या फिर पैदा करना करना चाहेते हैं कुछ लोग आज कहां पर आए हैं आज हम तैसिल सरीला में आए हैं साथ को ग्यापन देने तो क्या निवारान हुआ है अभी को नहीं हुआ ना कोई अधकारी आया हमारे बात करने के लिए चलिए ग्रामबाशी हमारे साथ मौजूद हैं उनसे चर्चा करेंगे कि किस संबंद में आज आप तैसिल आए हैं हम इस संबंद में आए हैं सार कि जो टंकी है जो कना वो चाही में बना जाए चंद्खुरी के सर्वे आफ चोका है वो वह पिछली पुरानी जो टंकी ए वो टंखराव में हैं कम से कम 20ट को कि एराइब हम लोगों में पानी नहीं आ पाता है इस लिए हम लोग निश भाली से कहीं मनकहली छोटार से पानी साइकल से भर-बरके अपने जहर के बच्चों के जानी उनित व कि लिए हम सोते हैं कि चंदखुदी के पास कहीं न कहीं तंकी बना दी जाए तर पुरे गाउगी समय्स्या हलो जाएगी लोगों को कहना है कि पानी की बहुत बड़ी समय्स्या है किस किस ग्राम में समय्स्या है आज जो सिकायद कर रहे हैं आप तो SDM सहाब से कर रहे हैं किया अश्वासन मिला है कुछ अभी कुछ नहीं मिला सर अभी आए हैं बैठें अभी सोबह कितने बजे से आप धरना चल रहा है साड़े नो बजे दस बजे आए हैं